कर रहा हूं, लेकिन मेरे 10 मिनट खर्च करने से अगर 100 बच्चों का भला हो जाता है तो मैं मान के चलूंगा 1000 मिनट मैंने बचा दिए किसी का, मेरा ये मानना है सर। हाँ जी प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आज एक और वीडियो, ये semester 6 management account के लिए है। management account वैसे ये semester 6 में ऑप्शनल सब्जेक्ट है, कुछ बच्चों के पास मैनेजमेंट है, बैंकिंग एंड इंश्योरेंस है, तो सभी बच्चों के पास तो management account है नहीं, लेकिन फिर भी आप ध्यान दीजिएगा जिन बच्चों ने management account लिया है उनको कैसे करना है। बाकी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है क्योंकि अगला जो पड़ाव आपका मैक्सिमम बच्चों का, मैं मैक्सिमम रेशो की बात करूं तो अगर आप इसी फील्ड में जाते हैं तो एमबीए में जाएंगे या फिर किसी और जगह जाएंगे, ऐसे सिचुएशन में क्या रहेगा, जब आप किसी और फील्ड में जाते हैं तो आपको थोड़ा सा ये सब्जेक्ट आपका आएगा ही आएगा, जैसे सीए में भी आएगा आपका या फिर एमबीए में भी आएगा, कोई अदर सब्जेक्ट्स में भी आता है। अब मुद्दे की बात है सर, बच्चे काफ़ी परेशान हैं इस चैप्टर सब्जेक्ट को लेके कि सर हमारा ये नहीं रहा हुआ, इस तरीके से नहीं हुआ, उस तरीके से नहीं हुआ। तो मैं बहुत सिंपल सी बात कहना चाहूँगा कि हम कैसे पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे वो सारे डिस्कशन करने वाले हैं। आपके 15 दिन के आसपास बचे हैं, हम 15 दिन के हिसाब से एक study plan बना लेते हैं और इसको स्ट्रिक्टली फॉलो करिएगा, डेफिनेटली आप बहुत अच्छा मार्क्स स्कोर करेंगे, डेफिनेटली गारंटीड, ठीक है ना। तो मैं 15 दिन का एक study plan आपके लिए बना देता हूँ। तो देखते हैं आइए आपके क्या क्या चैप्टर्स हैं। आपके अगर मैं चैप्टर की बात करूं तो चैप्टर हमारे ये कुछ 7 चैप्टर हैं हमारे, बहुत छोटा सा सिलेबस है, 7 चैप्टर है management account में। सर अब ये वाला चैप्टर जो है हमारा फर्स्ट, वो थ्योरी का चैप्टर है, ठीक है, जिसे मैं जानता हूं कि आप अभी नहीं पढ़ेंगे, इसको लास्ट में पढ़िएगा आप, और मैं इसके थ्योरी लास्ट में ही कराऊंगा, ठीक है। यानी गिनती के देखा जाए तो 1 2 3 4 5 6, छठा चैप्टर अगर सातवां चैप्टर देखा जाए तो ये जो चैप्टर है ये आपका, ये आप कभी भी कर सकते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ 2 आवर का चैप्टर है, इससे बड़ा चैप्टर है नहीं, और इसमें से क्वेश्चंस आने की संभावना भी बहुत कम रहती है। तो अब आप देखिए आपके 2 चैप्टर यहां से निकल ही गए तैयारी के लिए। आप फोकस जो करना है 1 2 3 4 5 चैप्टर पे करना है, यानी सिर्फ 5 चैप्टर करने हैं आपको 15 दिनों के अंदर। 5 चैप्टर में सबसे पहले चैप्टर कौन सा चूज करें, ये सबसे बड़ा एक हमारे पास चैलेंज होता है। तो अगर मैं इन सभी चैप्टर में से पहला चैप्टर चूज करने की बात करूं तो नंबर 1 ये करिए, आपके पास 3-3 दिन है, लेकिन फिर भी मैं कहूंगा 2 दिन में आप खत्म कर सकते हैं इसको, ठीक है। इसको करने के बाद आपके अंदर अब ये तीनों चैप्टर ना कहीं ना कहीं आपस में कनेक्टेड है, ये तीनों चैप्टर आपस में कनेक्टेड है। अब सर बच्चा कहता है कि सर क्या कर रहे नहीं करे, समझ में नहीं आता, और इस चैप्टर का इन सबसे कोई लेन देन नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में पहले आप पीवीआर करें, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो या कॉस्ट वॉल्यूम रेशो, इस चैप्टर के अंदर मैक्सिमम बच्चों का कहना है सर कितने भी सवाल कर ले होता ही नहीं। साहब ये प्रैक्टिस करना होगा और आपको डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन प्रैक्टिस करने होंगे। 100 क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर लोगे तब भी आपके सामने नया कुछ आ सकता है देखने को। तो आप जो बुक है उसके सारे क्वेश्चन उठाइए। बच्चे क्या कर रहे हैं, 10 ईयर कर रहे हैं, तो सर आपके पास बहुत टाइम है, मैनेजमेंट वाले बच्चों आपके पास बहुत टाइम है। आप बुक के सारे इलिस्ट्रेशन, बुक के सारे प्रैक्टिकल, बुक के सारे प्रॉब्लम्स, जो एम एन अरोड़ा की बुक है उसके सारे क्वेश्चंस कर डालिए, उसके बाद आप 10 ईयर के ऊपर आइए। बच्चा क्या कर रहा है, हमारी क्लास की वीडियो देख रहा है और डायरेक्ट 10 ईयर पे आ रहा है, नहीं हो पाएगा ये चैप्टर। अगर आपने इस चैप्टर को वीक कर दिया तो मान के चलिए ये चैप्टर भी आपके खत्म हो जाएंगे ऐसे सिचुएशन में। इसके बाद मैं सजेस्ट करूंगा आप ये करिए, इसके अंदर आप भले ही 4 दिन लीजिए लेकिन अच्छे से करिए, बेस है एक तरीके से। इसके बाद ये वाला चैप्टर आपका एक दिन में हो जाएगा, ये वाला एक चैप्टर एक दिन में हो जाएगा, ये वाला चैप्टर मैक्सिमम 2 दिन लोगे आप, ठीक है ना, डिसीजन मेकिंग का है। तो ध्यान दो, एक दिन, एक दो दिन, 4, 6 दिन और 2 8 दिन, और लास्ट दिन ये होगा 9 दिन, और ये कुछ टाइम है। अब रह गया स्टैंडर्ड। सर स्टैंडर्ड को कम से कम आपको 4 दिन देना पड़ेगा, ये अपने आप में अलग चैप्टर है। सर एग्जाम में पेपर पैटर्न कैसे होता है, नहीं होता है। अभी मैंने सिर्फ study plan बताया है, अगर मैं अभी पेपर पैटर्न बता दूंगा तो आप पढ़ना छोड़ दोगे। पेपर में सभी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे सभी चैप्टर में से। अब जैसे देख लो 1 2 3 4 5, एक थ्योरी का क्वेश्चन कंफर्म रहेगा 15 नंबर का, बजटरी कंट्रोल का कंफर्म क्वेश्चन आएगा, स्टैंडर्ड का कंफर्म आएगा, पीवीआर का कंफर्म आएगा, एब्जॉर्प्शन का कंफर्म आएगा, डिसीजन मेकिंग का कंफर्म आएगा, रेलेवेंट कॉस्टिंग का कह नहीं सकते। तो ये सारे कंफर्म आने वाले चैप्टर्स हैं। तो मेरा बस यही कहना है कि आप जितने भी मैनेजमेंट वाले बच्चे हैं वो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना करें और पढ़ने लग जाएं। ज्यादा नहीं, 3-3 घंटे दिन का निकालिए, पास हो जाएगा। सर छठा सेमेस्टर है आपका, ये छठे सेमेस्टर के बाद आपके पास कुछ भी बचता नहीं है। छठे सेमेस्टर के बाद आप बहुत, मान लो एक पेपर में भी रहना मतलब पूरा साल खराब हो जाना। इसके बाद आप यह ध्यान रखना, आपने अगर सोच रखा है कि सर b.com, और b.com को मैं नॉर्मल अगर ग्रेजुएशन भी बोलूं तो आपके ड्रीम क्या है सर, शायद इसके बाद एमबीए का ऑप्शन हो। नंबर 2 सर यूपीएससी का ऑप्शन हो। नंबर 3 सर हम एसएससी का ऑप्शन ढूंढ रहे हैं। नंबर 4 सर हम सीए का ऑप्शन ढूंढ रहे हैं। नंबर 5 सीए कह लो, सीएस कह लो या सीएमए कह लो, सीएमए कह लो, ये तो इनमें से कुछ ना कुछ आप नंबर 5 क्या पता कुछ टीचिंग लाइन में जाना चाहता है, बीएड का ऑप्शन ढूंढ रहा हो। नंबर 6 यानी ग्रेजुएशन के बाद बहुत सारे ऑप्शन खुल जाते हैं, लेकिन एक पेपर एक एग्जाम सिर्फ आपका क्या कर सकता है, वो ग्रेजुएशन को रोक सकता है। तो इसलिए बिल्कुल एग्रेसिव होके पढ़िए, बाकी सारे सब्जेक्ट भी पढ़िए और इसको भी पढ़िए, मेरा कहना था। तो होपफुली आपको यहाँ तक समझ में आया होगा और ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। तो बिल्कुल भी डिले मत करिए, मैं study plan कोर्स के अंदर भी डालने जा रहा हूं, तो उसके अकॉर्डिंग आप बिल्कुल फॉलो करिए और स्ट्रिक्टली फॉलो करिए। हर बार बच्चा मुझे इस चैप्टर के लिए बोल रहा है, मैंने कहा तरीका सारे के सारे एग्जाम्पल, सारे के सारे प्रॉब्लम और सारे के सारे प्रैक्टिकल कर डालिए, और ये ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक बार जब आने लग जाएगा तो मजा आएगा। लेकिन पहले वीडियो को देखिए और जो टॉपिक करा दिया उससे रिलेटेड टॉपिक ढूंढ के कर दीजिए। मैंने यूट्यूब के ऊपर सारा का सारा क्लासेस ये डाल दिया है और एप्लीकेशन के अंदर भी डाल दिया है मैंने सारा। अब सिंपल सी बात है सर, बच्चे कह रहे हैं सर यूट्यूब के ऊपर बहुत सारी क्लासेस है। भाई तो यूट्यूब के ऊपर जितनी सारी क्लासेस है, मैं हर बार एक बच्चों को बोलता हूँ कि यूट्यूब पे जो क्लासेस है वो पूरी पूरी डालता हूँ मैं। अब मैं शॉर्ट मान लो दस क्लास में से मैं छह क्लास डाल दूँ और कम कंटेंट डाल दूँ, कम कंटेंट डालने के बाद कुछ चीज़ें रह जाएं तो फिर मेरा यूट्यूब पे डालने का कोई फायदा नहीं है। मैं ऐसा तो नहीं कर सकता सिर्फ टॉपिक टॉपिक डाल दूं, क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं डालूं। मैं ये मानता हूं जो ऑफलाइन वाले बच्चे हैं, ऑनलाइन दोनों तो बच्चे ही हैं भाई, दोनों ने पेपर देने हैं भाई, तो दोनों को सेम कंटेंट क्यों नहीं देना चाहिए, सेम कंटेंट देना चाहिए। इसलिए मैं पूरी पूरी क्लासेस डालता हूँ, इसमें इसके अंदर कोई भी मैं कंजूसी या रियायत नहीं करता कि नहीं डाल रहा हूँ। हाँ, डाउट सेशन वगैरह जो बच्चों के रहते हैं वो नहीं डाले जाते। अब सर यूट्यूब के ऊपर वीडियो डल रही है, जो बच्चा यूट्यूब से करना चाहता है सर कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से हो जाएगा, हम स्पीडली वीडियो डालेंगे इसके ऊपर, ठीक है। लेकिन ज्यादा वीडियो आपको ज्यादा वीडियो देखना पड़ेगा, उसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि वो तो चीजें हैं, देखो करना पड़ेगा। बाकी जो बच्चे एप्लीकेशन पे करना चाहते हैं, कुछ बच्चे पूछते हैं, तो इसका प्राइस जो था वो साढ़े चार सौ रुपए का था, पंद्रह दिन बचा है तो मैंने सभी के कोर्स के, तो इसका भी मैंने क्या करा, तीन सौ पचास रुपए प्राइस कर दिया है, थ्री फोर्टी नाइन। जिसको लेना है ले सकता है जाके, और जिसको यूट्यूब से पढ़ना है वो यूट्यूब से पढ़ सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे कोर्स को लेके ही पढ़िए। सर एप्लीकेशन के अंदर क्या क्या बेनिफिट मिल जाएगा, समय, देखो मैं आपका टाइम मैनेजमेंट करने आया हूं, ना कि मैं आपका टाइम खराब करने आया हूं। तो टाइम मैनेजमेंट की बात करें तो एप्लीकेशन पे हमने वीडियो के ऊपर क्या लगा दिए हैं सर, स्टार लगा दिए हैं, स्टार लगा दिए हैं। स्टार का मतलब क्या होता है सर, स्टार का मतलब आप उन वीडियो को अच्छे से कर लें तो सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, और क्वेश्चन खुद प्रैक्टिस करें। जैसे इसका मैंने बोला कॉन्सेप्ट क्लियर करो, क्वेश्चन खुद प्रैक्टिस करो, दस मतलब कम से कम जितने क्वेश्चन कर सकते हो करो भाई, मैं तो ये कहूंगा। दूसरा, आपका टाइम मैनेजमेंट कैसे हो सकता है, यूट्यूब के ऊपर आपका एड्स में टाइम जा सकता है और दूसरे अदर वीडियोस के ऊपर भी हम भटक जाते हैं कई बार। एप्लीकेशन पे कंसाइज आप एक चीज पे फोकस रखो, लैपटॉप में देखो, मैं मोबाइल में देखने के लिए सलाह नहीं देता, वैसे प्ले स्टोर पे है, जिसके पास नहीं है लैपटॉप वो तो इस पे देखेगा, बाद बाकी आप लैपटॉप पे देखिए बहुत अच्छा रहेगा। आपने चलाया, इंटरनेट से कनेक्ट किया, उस टाइम पे कोई डिस्टर्बेंस नहीं। फोन को साहब साइलेंट मोड पे डाल दीजिए, फोन को इधर उधर मतलब बंद कर दीजिए अभी कुछ दिनों के लिए। अगर आपके पास लैपटॉप है तो मैं आप सभी को कहना चाहूंगा फोन को बंद कर दीजिए कुछ टाइम के लिए, बस एक पर्टिकुलर टाइम दे दीजिए, कोई इमरजेंसी कॉल वगैरह है तो उसके लिए। बाकी मेरे हिसाब से जब हम पढ़ते थे हमारे पास फोन नहीं था तो हमारे जीवन में तो कोई इमरजेंसी नहीं आया, तो आपके जीवन में क्या इमरजेंसी आ सकता है? इमरजेंसी सिर्फ सोचा जा सकता है कि ये हो गया तो ऐसा हो गया, ये हो गया तो ऐसा हो गया। नहीं जी सर, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, दुनिया चलती रहेगी, सीधी बात है। तो आप फोन को बंद करिए, लैपटॉप में देखिए, लैपटॉप के अंदर आप जा सकते हैं, जिसके अंदर मैंने एक्सेस दे दिया W W dot Shiksha Dham डॉट इन पे, ठीक है। और भी मैंने काफी सारी चीजें एप्लीकेशन पे हैं, और बाकी जिन बच्चों को नहीं पता मैं कॉन्टैक्ट नंबर दे रहा हूं, उनसे कम्युनिकेट कर लीजिए और वो सारी चीजें आपको गाइडेंस कर देंगे। म, सिर्फ तीन सौ पचास रुपए का प्राइसिंग है। जिसको लगता है कि तीन सौ पचास रुपए बहुत ज्यादा है सर, हमने पहले से ही सारी वीडियो कर ली है, तो no need to buy, don't waste your money. आपका दोनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, पैसा भी और समय भी, दोनों इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपके लिए अगर study plan लेके आया हूं तो मैं भी कहीं ना कहीं अपना समय खर्च कर रहा हूं, लेकिन मेरे दस मिनट खर्च करने से अगर सौ बच्चों का भला हो जाता है तो मैं मान के चलूंगा हजार मिनट मैंने बचा दिए किसी का, मेरा ये मानना है सर। तो थैंक यू सो मच। मैं थोड़ा सा लेट लेके आया, लेकिन आप इस हिसाब से पैटर्न करिए क्या क्या एग्जाम में आएगा। मैं कह रहा हूं आप ये दो से तीन दिन तक अगर मुझे टाइम दीजिए, मैं बता दूंगा क्या क्या एग्जाम में किस पैटर्न पे आएगा, ठीक है। तो चलते चलिए मिलते हैं नेक्स्ट।